हिंदी में चंद्र की उत्पत्ति का वर्णन पुराणों और धार्मिक ग्रंथों में मिलता है। भारतीय परंपरा में चंद्रमा के उत्पत्ति का एक मशहूर कथा है जिसे चांद्रमा जन्म कथा भी कहते हैं। सृष्टि के प्रारंभिक समय में ब्रह्मा ने जगत की रचना की थी। एक दिन उन्होंने विचारा कि सूर्य, अग्नि, वायु, जल, पृथ्वी और अंतरिक्ष जैसे पांच महाभूत बना दिए गए हैं, लेकिन चंद्रमा की आवश्यकता है, क्योंकि रात्रि के समय जगत को अंधेरा होता है और लोग विश्राम कर सकते हैं। ब्रह्मा ने उस समय चंद्रमा को निर्मित करने का संकल्प किया और अपनी शक्ति से एक सुंदर चंद्रकिरण बनाया। चंद्रमा को धरती के आसपास घूमने के लिए व्यापक शक्तियों से युक्त किया गया था। कथा के अनुसार चंद्रमा की रचना उस समय की गई जब विष्णु ने मोहिनी रूप में अमृत प्राप्त करने के लिए देवताओं और असुरों के बीच समझौता किया था। इस समझौते में देवताओं को अमृत मिला, लेकिन असुरों को नहीं। एक असुर राजा राहु ने देखा कि देवताओं को अमृत कैसे मिला। उसने भी देवताओं की तरह मोहिनी के पास जाकर अमृत पीने का प्रयास किया। हालांकि सूर्य और चंद्रमा ने इसका पता लगा लिया। चंद्रमा ने राहु को बताया और उसे देवताओं के सामने पकड़ लिया। देवताओं ने राहु को कर दिया, लेकिन उसका सिर अभी तक अमृत पीने के लिए मोहिनी के मुख से निकल चुका था। इसलिए राहु का शीर्षक राहुकिरण चंद्रमा के साथ बंध गया। इस विशेष प्रकार से चंद्रमा का उत्पत्ति विष्णु के अमृत प्राप्ति के विचार से संबंधित है। ये थी चंद्रमा की उत्पत्ति की एक प्रसिद्ध कथा। धार्मिक ग्रंथों में इसके अलावा भी विभिन्न कथाएं मिलती हैं जो चंद्रमा की उत्पत्ति को भिन्न भिन्न रूपों में वर्णित करती हैं।